साथियों 21 सदी भारत की सदी हो यह हमारे देश के महपुरुशों और महानारियों का सपना रहत है लंबे समय से इसकी चर्चा हम सुनते आ रहे हैं 21 सदी भारत की सदी तब बनेगी जब भारत का एक एक नागरिक अपने भारत को सर्वस्रेष्ट बनाने के लिए अपना योगदान देगा बदलते हुए विश्व में भारत के लिए अउसर बढ़ रहे हैं कभी-कभी तो लगता है जैसे अउसर की बार आ रही है इस अउसर का हमें किसी भी हालत में किसी भी सूरत में इन अउसरों को हमें हाद से निकलने नहीं देना है पिछली स्टाब्दी के अनुभवों ने हमें बहुत कुछ सिखाया है उन अनुभवों से सीखे और उन अनुभवों की सीख हमें बार बार याद दिला रही है कि अब समय नहीं गवाना है समय को साधना है साथियों एक बहुत पुरानी और महत्ववन बात में जिक्र करना चाहता हूँ वर्ष 1897 में स्वामी विवेकानन जी ने देश की जनता के सामने 1897 में कहा था कि अगले 50 सालों के लिए उन्हाने एक आहवान किया था और स्वामी जी ने कहा था कि आने वाले 50 सालों तक भारत माता की आराधना ही सर्वोपरी हो देश वाज़ों के लिए यही एक काम भारत माता की आराधना ही और हमने देखा उस महापुरिष की वानी की ताकत इसके ठीक पचास वर्द बार उनके उस अहवान को याद करते हुए हम सब को यह संकल्प लेना है यह संकल्प हो इंडिया फ्रस्ट का भारत सर्वोपरी हम सिर्फ शिर्फ और सिर्फ भारत की उन्नती भारत के विकास को ही अपनी आराधना बना ले हमारा हर फैसला देश की ताकत बढ़ाए हमारा हर नेना हर फैसला एकी तराजु में तोला जाए और वो तराजू है देश का हित सर्वोपरी देश का हित सबसे पहले हमारा हर नेड़े वर्तवान और भावी पीड़ी के हित में हो साथ क्यों स्वामी विवेकान जी ने तो पचास वर्ष की बात की थी हमारे सामने 25-26 साल बार आने वाली भारत की आजादी की सोवी वर्षगांट है जब देश वर्ष 2047 में 2047 में अपनी स्वतंत्रता के सोवे वर्ष में प्रवेश गरेगा तब हमारा देश कैसा हो हमें देश को कहां तक ले जाना है इस 25-26 वर्ष कैसे हमें खब जाना है इसके लिए हमें आज संकल पर लेकर काम शुरू करना है जब हम आज संकल पर लेकर देश हित को सरोपरी रखते हुए काम करेंगे तो देश का वर्तमाने नहीं बलकि देश का भविश भी बहतर बनाएंगे आत मंदिर भर भारत का निर्मान सम्रुद्ध भारत का निर्मान अब रुकने वाला नहीं है कोई रोग में नहीं सकता